Hello students, welcome back. This is Aziz Khan from Praxis Vidyapeeth Rudhauli Basti. Students, I hope you all are fine. Student, today we will discuss about G.K, page number 44. Dear students, I hope आप सभी लोग आराम से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है G.K. तो आइए देखते हैं। Let's start. Read the clues and write the names of these sports people using the help box, the help box. Students, आइए हम इस क्लू को देखते हैं। ये जो आप इमेज देख रहे हैं, आइए हम इस इमेज को देखकर पहचान लगाते हैं कि इस इन खिलाड़ियों के नाम क्या है, ये जो स्पोर्ट्स पीपल हैं इनके क्या नाम है। तो आइए देखते हैं। फर्स्ट है, He won the French Open mixed doubles in 2017 and men's doubles gold at the 2018 Asian Games. Students, आप देख रहे हैं इस बुक में, आप देखिए इस खिलाड़ी का क्या नाम है जिन्होंने 2017 में फ्रेंच ओपन मिक्स्ड डबल और 2018 एशियन गेम्स में मेंस डबल गोल्ड को जीता। तो इनका नाम आइए देखते हैं। आपके पास यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट में 5 नेम्स हैं, इनमें से कोई एक नाम राइट है। तो आइए हम देखते हैं। इनका पहला नाम है ये रोहन बोपन्ना। यहाँ पर आएगा आपका Rohan Bopanna, R O H A N Rohan, B O P A double N A, Rohan Bopanna, ये पहला हो गया। And second, nicknamed the Dhing Express, she is one of India's top young sprinters. Dhing Express का उपनाम, उपनाम वह भारत के शीर्ष युवा स्प्रिंटर में से एक है। कौन एक है? शीर्ष युवा स्प्रिंटर में से एक है, उसका नाम क्या है स्टूडेंट्स? तो आइए देखते हैं। पांच ऑप्शंस हैं, पांच ऑप्शंस में से आइए हम राइट ऑप्शन को राइट करते हैं। तो यहाँ पर होगा आपका Hima Das. H I M A Hima D A S Das, Hima Das. तो सेकंड में आपका आएगा students Hima Das. And third, she was the first Indian to win the world junior badminton championship. वो कौन सी ऐसी पहली महिला है वह विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियन जीतने वाली पहली भारत की कौन सी ऐसी महिला है? तो उसका नाम है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, साइना नेहवाल। तो यहाँ थर्ड में आपका आएगा S A I N A Saina, N E H W A L Saina Nehwal, third में होगा आपका। एंड फोर्थ में, at the 2008 Olympic Games he won a bronze medal to become the first Indian boxer to win a medal. 2008 के ओलंपिक खेलों में वो ऐसा कौन सा, उनका नाम क्या है जिन्होंने कांस्य पदक जीता और पदक जीतने वाले पहले भारतीय मुक्केबाज बने? तो इनका क्या नाम है, आइए हम देखते हैं। तो फोर्थ में आपका आएगा स्टूडेंट्स, फोर्थ में आपका होगा विजेंद्र सिंह। तो यहाँ पर होगा students Vijender Singh, V I J E N D E R Vijender, S I N G H Vijender Singh, fourth में आपका होगा। एंड फिफ्थ में हम देखेंगे, आइए देखते हैं। इन अप्रैल 2018, अप्रैल 2018 में he become the highest ranked men's badminton Indian player in the world. अप्रैल 2018 में दुनिया में सर्वोच्च रैंक वाले पुरुष बैडमिंटन भारतीय खिलाड़ी बने, कौन बने, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है के श्रीकांत। तो यहाँ पर स्टूडेंट फाइव में आएगा K Srikanth, K S R I K A N T H, K Srikanth. And now next page, I am turning the page, page number 46, chapter 37, football. So let's see, tick the tick true और फॉल्स। आइए देखते हैं ट्रू और फॉल्स क्या है। तो आइए पहला देखते हैं।
The height of the goal post can vary from game to game. Goal post की ऊंचाई हर गेम में अलग-अलग हो सकती है। तो गोल पोस्ट की ऊंचाई हर गेम में अलग-अलग हो सकती है स्टूडेंट्स। तो of course it is right. तो यहाँ पर हम फिल करेंगे राइट, टिक द राइट, यहाँ पर राइट होगा। उसके बाद है number two, each team can use a maximum of five substitute players during a match. प्रत्येक टीम एक मैच के दौरान अधिकतम पाँच खिलाड़ियों का प्रयोग कर सकता है। तो no, it's wrong, so right false. तो फॉल्स में आप टिक लगाइए false. And third, there are the, uh, there are three types of cards shown by the referee in a football match to caution players. खिलाड़ियों को सावधान करने के लिए फुटबॉल मैच में रेफरी द्वारा तीन प्रकार के कार्ड दिखाए जाते हैं। आइए देखते हैं क्या दिखाए जाते हैं तीन प्रकार के कार्ड। तो तीसरे में आपका होगा फॉल्स, ये भी फॉल्स है आपका, तो यहाँ पर फॉल्स में आप टिक लगाइए। And number four, a player who uses excessive force and hurt his opponents must be sent off the field. एक खिलाड़ी जो अधिक से अधिक बल का प्रयोग करता है और अपने विरोधियों को चोट पहुंचाता है उसे मैदान से बाहर भेज देना चाहिए। क्या ये सही है या गलत है, आइए देखते हैं। तो नंबर फोर में आपका होगा यस, ट्रू है यहाँ पर। तो एक खिलाड़ी जो अधिक से अधिक बल का प्रयोग करता है और अपने विराज, अपने जो विरोधी होते हैं, जो उसके अपोजिट होते हैं, अगेंस्ट होते हैं, विरोधियों को चोट पहुंचाता है, उसे मैदान से बाहर भेज देना चाहिए। तो यहाँ पर आपका चौथा होगा yes, true. And number five, a goalkeeper can keep the ball in his hand for maximum six second, maximum six second. एक गोलकीपर गेंद को अधिकतम छह सेकंड के लिए अपने हाथ में रख सकता है स्टूडेंट्स। तो yes, it is right, so right here, यहाँ पर आप राइट टिक कीजिए नंबर फिफ्थ में। And six, A referee can sometimes allow corner kicks to be taken from the central line. एक रेफरी जो होता है वो कभी-कभी सेंट्रल लाइन से कॉर्नर किक लेने की अनुमति दे सकता है। तो नंबर सिक्स में false, so tick the false, false पे आप टिक लगाइए सिक्स के। And number seven, to signal an indirect free kick the referee raises one of his arms straight above the head. Indirect free kick का संकेत देने के लिए रेफरी अपनी एक भुजा को सीधे सिर, सिर के ऊपर उठाता है क्या? तो ये भी आपका फॉल्स आएगा। तो यहाँ पर भी आप फॉल्स पे टिक कीजिए आंसर, यानी सेवन का फॉल्स होगा। अब स्टूडेंट्स एक बार रिपीट करते हैं। पहले का आएगा ट्रू, दूसरे का आएगा आपका फॉल्स, तीसरे का होगा फॉल्स, चौथे का होगा ट्रू, पांचवें का होगा ट्रू और सिक्स का होगा आपका फॉल्स, सेवन का होगा false. And next page, now page number 47, chapter number 38, sport quiz. Tick the correct answer. आइए टिक करते हैं जो करेक्ट आंसर है। With which of these sports are the terms springboard and platform related? Springboard और प्लेटफॉर्म शब्द इनमें से किस खेल से संबंधित है? तो आइए हम ऑप्शन को देखते हैं। Option number A hockey, B water polo, C diving, D skiing, the skiing. तो आपका ऑप्शन होगा C diving. And number two, which team did India defeat to win the Cricket World Cup for the second time in 2011? 2011 में दूसरी बार क्रिकेट विश्व कप जीतने के लिए भारत ने किस टीम को हराया? तो आइए ऑप्शन देखते हैं। A Sri Lanka, B Australia, C West Indies, D England. तो आपका ऑप्शन होगा ए श्रीलंका।
इस श्रीलंका पे टिक लगाइए स्टूडेंट्स। उसके बाद नंबर थर्ड है, which famous sporting event began in Athens in 1896? अठारह सौ छियानवे में एथेंस में कौन सा प्रसिद्ध खेल आयोजन शुरू हुआ? तो स्टूडेंट आइए ऑप्शन देखते हैं। Commonwealth Games, B FIFA World Cup, C Tour de France, D modern Olympics. तो आपका स्टूडेंट्स ऑप्शन होगा थ्री का D modern Olympics. And now four, which of this is not an Olympic event? इनमें से कौन सा ओलंपिक ओलंपिक इवेंट या आयोजन नहीं है? इनमें से कौन सा ओलंपिक आयोजन नहीं है? आइए देखते हैं। ओलंपिक खेल इनमें से नहीं है, उस ऑप्शन का आइए देखते हैं कौन सा नहीं है। तो wrestling A, B boxing, C judo, D cricket. तो आपका ऑप्शन होगा डी क्रिकेट। जो क्रिकेट होता है एक ओलंपिक इवेंट ये नहीं होता है इनमें से, तो आप डी पर टिक कीजिए cricket. And number five, with which sporting event are the terms butterfly and backstroke related? Butterfly और जो बैकस्ट्रोक शब्द किस खेल आयोजन आयोजन से संबंधित हैं? तो आइए देखते हैं option. A table tennis, B hockey, C cricket, D swimming. तो आपका स्टूडेंट्स आंसर होगा डी स्विमिंग। स्विमिंग पे आप टिक कीजिए। उसके बाद ऑप्शन नंबर नंबर सिक्स होगा with which sport is the term 22 yard related. आइए ऑप्शन को देखते हैं कि 22 यार्ड या गज शब्द किस खेल से संबंधित है। आइए देखते हैं option, football, B cricket, C hockey, D boxing. तो स्टूडेंट्स आपका आंसर होगा डी क्रिकेट। क्रिकेट में जो है 22 यार्ड या 22 गज उसमें रहता है, तो ये आपका ऑप्शन होगा बी क्रिकेट।
I am turning the page and next chapter we will start page number 49, chapter number 40, writing new words. तो आइए देखते हैं students. Two word can be combined to form new words which may or may not be related. Combine the names of this object to form new words. आइए एक ऐसा स्टूडेंट्स वर्ड बनाते हैं, शब्द बनाते हैं जिससे दो जो ऑब्जेक्ट आपको दिखाई दे रहे हैं वो एक ऑब्जेक्ट हो जाए। कंबाइन में आइए हम करते हैं। तो इसका कंबाइन होगा, जैसे ये बास्केट हो गया स्टूडेंट, तो इसका क्या होगा, बॉल, बास्केट बॉल। तो यहाँ पर आप लिखिए basket ball. And number second, यहाँ पर देखिए आप सन है, उसके बाद फ्लावर है, तो यहाँ पर आपका होगा student sunflower. So write here sunflower. Three, यहाँ पर देख रहे हैं आप बटर का इमेज दिख रहा है, यहाँ पर भी बटरफ्लाई है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे बटरफ्लाई। इसके बाद आपका फोर्थ है, यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टूडेंट कप और इसके बाद बोर्ड है, तो यहाँ पर आपका होगा कप बोर्ड। और नंबर फिफ्थ है, यहाँ पर आप देख रहे हैं की दिख रही है, दूसरे में आपको एक चेन दिख रहा है, तो क्या होगा स्टूडेंट, की चेन। तो पहले में आपका होगा बास्केटबॉल, दूसरे में सनफ्लावर, तीसरे में बटरफ्लाई और चौथे में कप बोर्ड, पांचवें में की chain. And I am turning the page, chapter number 41, collective nouns, page number 50। आइए देखते हैं स्टूडेंट्स, पिक्चर को देखते हैं और उसके कलेक्टिव नाउन को देखते हैं। तो आइए हम देखते हैं। A collective noun is a word that is used to define a group of people, animals or things. Match these animals to their collective nouns. आइए आपके स्क्रीन में ये कुछ इमेजेस दिख रहे हैं, इस इमेजेस के हमें क्या करना है, कलेक्टिव नाउन बनाना है। तो आइए पहला देखते हैं। फर्स्ट है आपका फिश। अब फिश का स्टूडेंट कलेक्टिव नाउन क्या होगा, तो फिश का होगा आपका, फर्स्ट का होगा आपका एफ सोल। सोल जो होता है ये फिश का कलेक्टिव नाउन होता है। एंड सेकेंड आपका है चीज। चीज जो है ये आपका होगा सी में, सेकेंड का दूसरे का सी में आएगा गैगल।
कलेक्टिव नाउन। और नंबर थ्री आपका हो गया शीप, शीप का कलेक्टिव नाउन होगा आपका फ्लॉक, फ्लॉक यानी शीप का थ्री का बी फ्लॉक। और नंबर फोर है वोल्व्स यानी भेड़िए, तो वोल्व्स फोर का होगा आपका ई पैक, फोर का E pack, P A C K pack four का होगा। एंड नंबर फिफ्थ है आउल्स, उल्लू जो होते हैं, उल्लू हैं जो होते हैं, उनका कलेक्टिव नाउन क्या होता है? तो आउल्स का होगा collective noun number parliament. Out owls का होता है स्टूडेंट डी का पार्लियामेंट। इसके बाद नंबर सिक्स है कीटेंस, कीटेंस का होगा आपका सिक्स का लीटर, जिसको लीटर कलेक्टिव नाउन में कहा जाता है, ग्रुप जो होते हैं। सो स्टूडेंट्स आपके fifty chapter, forty one chapter complete हुए। इसके बाद हम फिर अगले स्टेप में देखेंगे। तो student thank you, thank you so much.